भाई पिछली बार जब ये दोनों टीमें आमने सामने भिड़ी थी, जी मुंबई और हैदराबाद, तो धमाका हुआ था, रनों का सैलाब आया था। 277 हैदराबाद ने बनाया था और मुंबई भी 246 तक पहुंच गई थी, लेकिन वो मुकाबला हैदराबाद में हुआ था और ये मुकाबला Wankhede पर होना है। स्वागत है आपका ESPNcricinfo time out Hindi में और हमारे साथ मौजूद हैं वसीम जाफ़र। वेलकम वसीम भाई।
बहुत शुक्रिया।
वसीम भाई, हैदराबाद और Mumbai Indians का ही मुकाबला ऐसे अब देखें इस मोड़ पर यह मुकाबला हो रहा है जहां पर मुंबई के लिए शायद अब कुछ खोने के लिए नहीं, हालांकि अभी भी इस रिकॉर्डिंग के वक्त तक मुंबई आउट ऑफ कंटेंशन है नहीं, मैथमेटिकली इन है, लेकिन बहुत मुश्किल है।
हम्म।
12 अंक लेकर आप पहुंच तो सकते नहीं है।
हम्म।
हाँ, दूसरे का खेल जरूर बिगाड़ सकते हैं। क्या इस फिराक में होगी मुंबई?
बिल्कुल आ, मुझे ऐसा लगता है कि अब मुंबई को खुद पता है कि बहुत मुश्किल है यहाँ से प्लेऑफ्स में पहुंचना। कोई टीम बारह अंक में नहीं पहुंची है, खास करके जब दस टीमों का टूर्नामेंट हुआ है, तो उस लिहाज से तो मुंबई बाहर है। और जब आप उस टेरिटरी में चले जाते हो तो फिर आप दूसरों की पार्टी ही स्पॉइल कर सकते हो, तो वो नज़र होगी। और आप ये भी सोचते हो कि इतनी बड़ी टीम है Mumbai Indians जो पांच खिताब जीत चुकी है, आप अपने प्राइड के लिए भी खेलते हो। आप एक ऐसी टीम नहीं हो कि कोई भी आके रोल ओवर कर जाए, तो उनकी नज़र उस पर भी होगी। अपने अपने फॉर्म को थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करेगी, क्योंकि नेक्स्ट ईयर बहुत बड़ा ऑक्शन है, तो अभी इसलिए आप अपनी दावेदारी वहाँ भी लगाना चाहते हो, क्योंकि टीम सोचती है कि भैया रिटेन किसको करना है, किसको रखना है, किसको रिलीज़ करना है, तो वहाँ पर भी नज़र होगी। और जो ऑब्वियसली खिलाड़ी वर्ल्ड कप में जाने वाले हैं, जो वर्ल्ड कप में अपीयर होंगे, वो उनको अपना फॉर्म भी वो देखना होगा कि भैया हम अच्छे फॉर्म के साथ जाएं। जैसे रोहित की बात हो गई, बुमराह तो है ही कमाल के फॉर्म में, सूर्य कुमार यादव एक दूसरे प्लेयर है, तो ये इस इन चीज़ों पर मुझे लगता है कि Mumbai Indians की डेफिनेटली नज़र होगी।
बड़ी अच्छी बात कही आपने वसीम भाई, क्योंकि अब जो मेन सबकी नज़र है, निगाहें हैं, वो वर्ल्ड कप के ऊपर में है। और इस टीम से चार खिलाड़ी हैं, Rohit Sharma है, सूर्य कुमार यादव हैं, Hardik Pandya हैं और Jasprit Bumrah हैं। पहले अगर हम बल्लेबाजों की बात करें और अगर आप आंकड़ा देखें Rohit Sharma का या पंड्या का या फिर सूर्य कुमार यादव का, तो वैसा नहीं है जिसके लिए जाने जाते हैं। सूर्य कुमार यादव भी इस बार उस कंसिस्टेंसी के साथ नहीं खेल पाए। Rohit Sharma की पिछली पांच पारी आप देखें तो तेरह की एवरेज से रन बनाए उन्होंने, पैंसठ रन, स्ट्राइक रेट भी 118 की रही है।
हम्म।
और Hardik Pandya बतौर बल्लेबाज ये सीजन बहुत निराशाजनक रहा है। तो क्या वर्ल्ड कप से पहले थोड़ा सा फ्रेश होने के लिए रोटेशन आप देख रहे हैं, बड़े खिलाड़ी को थोड़ा आराम?
आ, बिल्कुल, आई मीन रोहित ने पिछले मैच में ऑब्वियसली फील्डिंग नहीं की थी, उनको इम्पैक्ट सब में रखा गया था, कुछ बैक से इश्यूज थे उनको। आ, बुमराह को आ, मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा रेस्ट देना चाहिए। अगर आप उस टूर्नामेंट में उस स्टेज पर हैं कि भैया आप पता है आप क्वालिफाई नहीं होंगे तो थोड़ा सा ब्रॉडर पिक्चर को देखते हुए Hardik Pandya उनको एक आध दो मैच में रेस्ट दे सकते हैं, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है इंडिया के पर्सपेक्टिव से। प्लस हार्दिक की आपने बात की, मैं उनका नाम भूल गया, क्योंकि वो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उनको अपने आप को प्रमोट करना चाहिए कि वो नंबर चार पे, नंबर पाँच पे बैटिंग करे, उससे नीचे ना आए, क्योंकि आपको थोड़ा सा रन बनाएँगे तभी आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। और आप इवन दो इंडियन टीम के लिए आप शायद फिनिशर का रोल प्ले करेंगे, बट जब आप रन बनाकर जाते हो तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत हाई होता है। तो ये पिछले अगले जो तीन मैच है, थोड़ा सा Hardik Pandya को ये सोचना चाहिए कि भैया मैं चार पाँच नंबर पे बैटिंग करूँ, थोड़े रन बनाऊँ। तो रोहित अगेन बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, अगर उनके भी बैट से थोड़े से रन आ जाए वर्ल्ड कप के पहले तो बहुत मुझे लगता है इंडिया को इसका बहुत फ़ायदा होगा।
बिल्कुल, और उम्मीद यही रहेगी कि कुछ इस तरीके के फैसले हमको देखने को मिले। लेकिन दूसरी तरफ अगर हैदराबाद की बात करें तो तारीफ करनी होगी इस टीम की। पिछला जो सीजन था इनका बहुत अच्छा नहीं रहा था, आखिरी पायदान पर थे और इस बार प्लेऑफ्स के लिए दावेदारी है इनकी।
हम्म।
बिल्कुल एक दो मैच जीतते हैं और शायद प्लेऑफ्स की टिकट भी मिल जाएगी।
हम्म।
इसका क्रेडिट क्या Pat Cumminst को हमको बतौर कप्तान, बतौर गेंदबाज जिस तरीके से उन्होंने अपना इस्तेमाल किया है, होल एंड सोल क्रेडिट जाता है?
आई मीन सबसे पहले तो मैनेजमेंट को जाता है कि उन्होंने ऑक्शन में उन पे दाव लगाया you know, और उनको चुना, उनको कप्तान बनाया, क्योंकि एडन मार्करम पिछले साल दो साल से वो कप्तानी कर रहे थे। हालांकि जो इस टीम की जो दूसरी फ्रेंचाइज है साउथ अफ्रीका में, वो चैंपियन हुई थी एस ए टी ट्वेंटी में, तो वो चेंज करके उन्होंने Pat Cumminst को बनाया। और जब टीम बनी थी तो ऐसा लग रहा था कि ये टीम के ओवरसीज़ को सिलेक्ट करना एक, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन होगा, क्योंकि आपने इतने अच्छे अच्छे प्लेयर लिए थे। बट Pat Cumminst का सिलेक्शन मुझे लगता है बहुत वाइटल था, और जिस तरह से उन्होंने इस सीज़न लीड किया है, आ, कमाल कप्तानी की है। आई मीन लास्ट सीज़न बिल्कुल ही नीचे थी ये टीम, दसवें नंबर पर थी। इस बार ऐसा लग रहा है कि one of the favourites team है एक तरह से। अगर हम उनके वो दो चेजेस वाली हार को अगर हटा दे, जहाँ पर थोड़े क्वेश्चन मार्क लगे उनके ऊपर कि ये चेस करते हुए ये सेम टीम नहीं है, बट जो ब्रांड की cricket इन्होंने खेली है बिल्कुल सबको चौंका दिया है।
और अगर आप फेज दर फेज देखें आप इनको, तो ऐसा नहीं है कि एक ही तरीके से और एक ही फेज में आते हैं। पावर प्ले में आकर दो विकेट लिए हैं और वो जब आते हैं पावर प्ले में, वो कहीं ना कहीं उनके ध्यान में मैचअप चलता रहता है, जो हमने पिछले बार भी देखा। मिडिल ओवर्स में आप आए तो सबसे ज्यादा वहां पर छह विकेट लिए उन्होंने और डेथ ओवर्स में भी चार विकेट ले चुके हैं और इकोनॉमी भी साढ़े नौ पावर प्ले में, आप समझ सकते हैं ज्यादा नहीं है, सात के आसपास मिडिल ओवर्स में और डेथ में भी दस के आसपास, यानी कंप्लीट बॉलर नजर आए।
बहुत एकदम कमाल। अपने आप को एक तरह से मैं कहूँगा कि बचाया नहीं है। अगर हम पिछले गेम की भी बात करें राजस्थान रॉयल्स की, वो इम्पोर्टेंट उन्नीसवां ओवर बॉलिंग करने आए, जहाँ पे गेम इधर से उधर हो सकता था, और आखिरी गेंद पे छक्का खा गए, वरना एक रन दिया था उस ओवर में, एक विकेट भी चटकाई थी। तो उस तरह के ये कप्तान है कि मतलब लीड फ्रॉम द फ्रंट करते हैं और एक अलग टेम्पलेट पे cricket खेलते हैं। कोई एक अगर मैं कहूँ कि भैया एक फिक्स माइंडसेट से नहीं जाते, हमने शाहबाज अहमद को भी देखा पहला ओवर डालते हुए, हमने अभिषेक को भी देखा, हमने वो बेस्टों के सामने देखा कि वो खुद भी नए गेंद से आए तो वो मैचअप का बढ़िया यूज़ करते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है यू नो कि एक फिक्स आइडिया के साथ वो नहीं उतरते, जैसे जैसे मैचअप्स होता है तो बिल्कुल उनकी नज़र होती है कि भैया सामने कौन खिलाड़ी है, सामने कौन सी टीम है, क्या उनकी स्ट्रेंथ है। तो ये एक आई मीन ये एक अच्छे कप्तान का ये है कि बिल्कुल वो नज़र होती है उनकी सामने वाली टीम के ऊपर और उस तरह से वो रणनीति बनाते हैं। तो I mean ten out of ten मैं कहूँगा कि जिस तरह से उन्होंने लीड किया है।
और एक आंकड़ा है वसीम भाई जो शायद ये बता रहा है कि कल भी अगर हम पावर प्ले में देखें तो हैरानी नहीं होगी। ईशान किशन को पाँच पारियों में चार बार आउट कर चुके हैं, बाईस रन बनाए ईशान किशन ने इक्कीस गेंदों पर कमिंस के सामने। तो क्या कल भी पहला दूसरा ओवर कमिंस?
हम्म बिल्कुल हो सकता है और उनके एनालिस्ट इसी यही काम करते हैं। वो उनका काम होता है कि भैया मैचअप्स को लेकर आए। ये बेस्टों के सामने जैसे मैंने कहा, ये हमने देखा था, वहाँ भी विकेट निकाली थी बेस्टों की। कल भी हो सकता है क्योंकि Wankhede की विकेट थोड़ी सी अनप्रिडिक्टेबल है कि आपको पता नहीं किस तरह के पिच मिले, तो शायद आपको नए बॉल से वो वहाँ पर नज़र आए आपको डालते हुए।
और एक खिलाड़ी ऐसा लगता है कि इस कहें इस आईपीएल की खोज या फिर कहें कि एक सितारे का जन्म, star is born, Nitish Kumar Reddy, जिस अंदाज में खेल रहे हैं, बैट से गेंद से 200 रन बना चुके हैं, चौवन की औसत।
बिल्कुल ये खिलाड़ी बहुत उभर कर आया है। पिछले मैच में खास करके राजस्थान के सामने जब उनका टॉप ऑर्डर थोड़ा सा लड़खड़ाया था, वो पावर प्ले में उस तरह के रन नहीं बने थे, उसके बाद आकर यजवेंद्र चहल के सामने वो छक्के लगाना या अश्विन के सामने छक्के लगाना, फास्ट बॉलर्स के सामने, ये दर्शाता है कि 21 साल का खिलाड़ी कितना मैच्योर है और बॉलिंग भी करते हैं, 135 के आसपास के ऊपर की गति है, बहुत बढ़िया फील्डर है। तो मैं सरप्राइज़ नहीं होऊंगा कि इसका नाम हम आगे जाके सुनेंगे। और इंडिया को चाहिए ऐसे ऑलराउंडर्स के भैया जो 4-5 नंबर पे बैटिंग करे, बॉलिंग करे। तो ये खिलाड़ी ने बहुत इम्प्रेस किया है और ख़ास करके जब टफ सिचुएशन होती है, बहुत ही ब्रेव एक तरह से उन्होंने you know innings खेली है और अपना दावेदारी पेश की है।
हम्म आखिर में चलते चलते छोटा सा प्रिडिक्शन, कल पार्टी खराब कर रही है मुंबई या फिर हैदराबाद प्लेऑफ्स की तरफ बढ़ती हुई?
यार मैं कहूँगा कि Sunrisers Hyderabad, क्योंकि जैसे मैंने कहा है कि सनराइजर्स ने बहुत इम्प्रेस किया है, तो आप चाहते हैं कि सनराइजर्स प्लेऑफ्स में पहुँचे और ये आईपीएल प्लेऑफ्स थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाए, तो मैं सनराइजर्स की तरफ हूँ।
चलिए चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया वसीम भाई। तो वसीम जाफ़र का प्रेडिक्शन है Sunrisers Hyderabad, लेकिन Mumbai Indians भले ही ये टीम अभी तक उस हिसाब से खेल नहीं पाई है, लेकिन दूसरे की पार्टी खराब जरूर कर सकती है। तो आप क्या कहते हैं कमेंट्स करके जरूर बताएं और देखते रहिए ESPNcricinfo time out Hindi.